C I E T N C E R T पेश करते हैं दर्जा चार के लिए मुताला माहौलियात की सौती किताब Aas Pass, बाब इक्कीस। Khana aur Tafree. सफ़ह एक सौ चौहत्तर। ट्रेंग दरवाजे की घंटी बजी। जब मनप्रीत ने दरवाज़ा खोला तो विद्या और स्वास्तिक को देखकर खुशी से चिल्ला उठी, गुरनूर, देखो कौन आया है। गुरनूर भागी भागी आई। अपनी सहेलियों को देखते ही वो खुशी से उनसे लिपट गई और बोली, तुम हॉस्टल यानी Boarding School से कब आई? कल ही। तुम्हारे वालिदैन कहाँ हैं? हम उनसे मिलना चाहते हैं, स्वास्तिक ने कहा। वो गुरुद्वारे में हैं, हम भी वहाँ जाने ही वाले थे, गुरनूर ने जवाब दिया। ओ अच्छा है, हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं, विद्या ने कहा। तुम सिर्फ़ छुट्टियों में घर आती हो, क्या तुम्हें हॉस्टल में रहना अच्छा लगता है? तुम्हें अपने वालिदैन की कमी तो महसूस होती होगी? गुरनूर ने पूछा। सफ़ह एक सौ पिछहत्तर। विद्या ने कहा, हमें उनकी कमी महसूस होती है, लेकिन हॉस्टल की ज़िंदगी के भी मज़े हैं। हालाँकि हमें वहाँ का खाना हमेशा अच्छा नहीं लगता, लेकिन हम सारी बच्चियाँ साथ मिलकर खाने का लुत्फ़ उठाती हैं। तुम्हें बताऊँ कि हमारे हॉस्टल में जब कोई घर का बना हुआ खाना लाती है तो हम सब उसके कमरे की तरफ़ दौड़ पड़ते हैं। वो खाना मिनटों में चट हो जाता है, स्वास्तिक ने हँसते हुए बताया। क्या तुम किसी Boarding School यानी अकामती School में पढ़ते हो? अगर तुम नहीं पढ़ते तो किसी Boarding School में पढ़ने वाले से मालूम करो। Boarding School यानी अकामती School दूसरे स्कूलों से किस तरह मुख्तलिफ़ होता है? वहाँ किस किस्म के खाने उन्हें मिलते हैं? बच्चे अकामती School में कहाँ बैठकर खाना खाते हैं? अकामती School में बच्चों के लिए खाना कौन पकाता है? कौन खाना लगाता है? बर्तन कौन धोता है? क्या बच्चे कभी-कभी घर के बने खाने को याद करते हैं? क्या तुम किसी अकामती School में जाना चाहोगे? क्यों? गुरुद्वारे में। बच्चियाँ गुरुद्वारे पहुँचते तक सारा वक्त बातें करती रहीं। वहाँ उन्होंने अपने सर ढांप लिए। वो गुरुद्वारे के Babarchi खाने में गईं। वो बहुत बड़ा था। वहाँ बहुत गहमा गहमी थी। बड़े बड़े बर्तनों में खाना बन रहा था। एक तरफ़ चना और उर्द की दाल उबल रही थी। एक और बर्तन में गोभी और आलू की सब्ज़ी तैयार हो रही थी। वो रहे तुम्हारे पापा। गुरनूर, चलो हम सब चलकर उनसे मिलें, स्वास्तिक ने कहा। सफ़ा एक सौ छिहत्तर। यहाँ गुरुद्वारे की एक तस्वीर दी गई है। तस्वीर में खाना बनते हुए दिखाया गया है। यहाँ एक और तस्वीर है। इस तस्वीर में भी गुरुद्वारे में खाना बनता हुआ दिखाया गया है।
तुम लोग यहाँ क्या कर रही हो? मंजीत सिंह बच्चों को देखकर खुश हो गए। अंकल, क्या हम भी Babarchi खाने में मदद कर सकते हैं? आप क्या तैयार कर रहे हैं? स्वास्तिक ने पूछा। मंजीत सिंह ने कहा, मैं Kada Prasad बना रहा हूँ। बड़ी सी कढ़ाई में आटे को घी में भूनते हैं, बहुत मेहनत लगती है। ये एक तरह का हलवा ही है। आप इसमें शक्कर कब मिलाएँगे? विद्या ने दरियाफ्त किया। उन्होंने मनप्रीत की वालिदा को देखा और उनसे मिलने के लिए लपकी। विद्या ने पूछा, आप क्या कर रही हैं चाची? बेटा, हम चपाती बेल रहे हैं, इनको इस तंदूर में सेंकने के लिए। आंटी, इतनी सारी रोटियाँ एक साथ? विद्या हैरान थी। मैं भी सेकूं? यहाँ सब मदद कर सकते हैं, लेकिन पहले अपने हाथ धो लो, आंटी ने जवाब दिया। विद्या ने अपने हाथ धोए और तवे पर रोटियाँ सेंकने वालों के साथ शामिल हो गई। तवा बहुत गर्म था। जब तवे से रोटियाँ उतारी जाने लगी तो उसने रोटियों पर घी लगाना शुरू किया। स्वास्तिक ने ताज्जुब से थोड़ी बुलंद आवाज़ में कहा, इतना बहुत सा खाना पकाने के लिए सामान कौन लाता है? उनमें से एक खातून ने जवाब दिया, हर एक यहाँ किसी न किसी तरीके से चंदा देता है। यहाँ एक तस्वीर है। इस तस्वीर में Gurudwara ए में खाना सजाया हुआ दिखाया गया है। सफ़ा 177। कुछ सामान का इंतज़ाम करते हैं, कुछ रकम देते हैं और कुछ काम में मदद करते हैं। तो स्वास्तिक, तुम्हें यहाँ कैसा लगा? क्या तुमने पहले कभी कुछ पकाया है? मनप्रीत ने उसे छेड़ा। यहाँ एक तस्वीर है। इस तस्वीर में Gurudwara ए में खाना दिया जा रहा है। नहीं, मगर मुझे सबके साथ मिलकर काम करने में लुत्फ आ रहा है, स्वास्तिक ने कहा। हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि इतना सारा खाना, चपातियाँ, चावल, हलवा, दाल और सब्जियाँ इतनी जल्दी तैयार हो जाते हैं। अरदास के बाद Kada Prasad तकसीम किया गया। कुछ लड़कों ने जल्दी से बरामदे में दरियाँ बिछा दी और सारे लोग लंगर खाने के लिए कतारों में बैठ गए। कुछ ने खाना पेश किया और कुछ दूसरों ने पानी पिलाया। सबने मिलजुल कर साथ खाना खाया। खाना खत्म करने के बाद सबने अपनी अपनी प्लेटें उठाईं और एक बड़े से बर्तन में रख दीं। जो लोग खाना खिला रहे थे उन्होंने सबसे आखिर में खाना खाया। फिर उन्होंने जगह को साफ किया और बर्तन धोए। इस बारे में बात करो। Gurudwara ए में एक साथ मिलकर पकाने और खाना खाने को लंगर कहते हैं। क्या तुमने कभी लंगर में खाना खाया है? कहाँ और कब?
वहाँ कितने लोग खाना पका रहे थे और कितने खाना खिला रहे थे? सफ़ा एक सौ अठहत्तर। क्या और भी ऐसे मवाक़े आते हैं जब तुमने बहुत से लोगों के साथ खाना खाया हो? कब और कहाँ? वहाँ खाना किसने पकाया और किसने खाना पेश किया? यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। एक Gurudwara में लंगर के मुख्तलिफ़ मनाजिर। इसी के साथ 27 अबवाब की इस सौती किताब का 21वां बाब यहीं ख़त्म होता है। आवाज़ मोइनुल हसन नियाज़ी।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.